नमस्कार दोस्तों, ये stock market for beginners की सीरीज़ का दूसरा वीडियो है और इस सीरीज़ के अंदर मैं आपको वही घिसा पिटा stock market for beginners की थियरी नहीं बता रहा। यहाँ पर मैं अपना एक्चुअल एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ जो कि मैंने stock market में एज अ बिगिनर एक्सपीरियंस किया है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है तो इसे आप लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, मेरी पिछली वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया कि मैंने शेयर बाज़ार के अंदर शुरुआत कैसे करी और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मेरा शेयर बाज़ार के अंदर पहला दिन कैसा रहा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और अगर आप मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो मेरे यूट्यूब चैनल yash tv को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। डीमैट अकाउंट ओपन होने पर मैं पहले ही दिन पर अपने ब्रोकर के ऑफिस गया और इस दिन मैं सोच कर गया था कि आज तो प्रॉफिट कमा कर ही घर लौटना है। सो दोस्तों, इससे पहले भी मैं अपने पिताजी के काम के सिलसिले में दूसरे ब्रोकर्स के ऑफिस जा चुका था और वहाँ का एटमॉस्फेयर ही एकदम अलग था। तो वहाँ पर एक बड़ा सा टीवी लगा रहता था और टीवी के सामने चार पांच काका लोग बैठे रहते थे और जब भी शेयर का भाव ऊपर या नीचे जाता था तब वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाते थे, रिलायंस उपाड़ी नाक, टाटा बेची नाक, buy buy buy, sell sell sell, ऐसे ज़ोर ज़ोर से वो चिल्लाते थे। लेकिन मेरे ब्रोकर के ऑफिस में लकीली ऐसा कुछ नहीं था क्योंकि बहुत ही कम लोग वहाँ पर आते थे और वहाँ पर मुझे भी अच्छा लगा। सो लकीली ये मेरे लिए भी बहुत अच्छा हो गया क्योंकि मुझे भी बहुत टाइम मिल गया ब्रोकर से बात करने के लिए और अपने सवाल पूछने के लिए, नहीं तो काका लोग से कम्पीट कौन करेगा। तो मेरे ब्रोकर के ऑफिस में भी टीवी स्क्रीन थी और उस टीवी स्क्रीन पर पचास stocks के नाम चमक रहे थे, कोई ऊपर जा रहे थे, कोई नीचे, ग्रीन रेड ऐसे stocks के नाम चमक रहे थे। तो मुझे इन पचास में से केवल दो stocks के नाम पता थे, पहला है SBI और दूसरा है ITC। SBI क्योंकि SBI के अंदर मेरा bank account था एंड ITC के बारे में मैंने रिसेंटली कहीं पर पढ़ा था। तो मैंने ज़-, बिना कुछ स्टडी किए, बिना कुछ पूछे रैंडमली ITC के दस शेयर्स बाय कर लिए। मेरे डीमैट अकाउंट में तीन हज़ार रुपये थे तो तीन सौ रुपये के भाव से मेरे पास दस शेयर्स आ गए। और उस दिन मेरा नसीब इतना ख़राब था, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, क्योंकि उस दिन बजट का दिन था। सुबह मैंने सवा नौ बजे stocks बाय किए ITC के और ग्यारह बजते ही ITC का स्टॉक का प्राइस ये दस परसेंट डाउन चला गया। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि यहाँ क्या हो रहा है। एक्चुअली वहाँ पर क्या हुआ था कि गवर्नमेंट ने जो है टोबैको के ऊपर एक्साइज ड्यूटी ये बढ़ा दी थी, टैक्सेस बढ़ा दे थे और इसी वजह से ये नेगेटिविटी में स्टॉक का प्राइस नीचे गया था। तभी मुझे पता चला कि स्टॉक का प्राइस ये अपने आप ऊपर नीचे नहीं जाता, उसे ऊपर नीचे ले जाने के लिए न्यूज़ की ज़रूरत पड़ती है। पहले मैंने इकोनॉमिक्स में पढ़ा था कि डिमांड एंड सप्लाई के ऊपर ही स्टॉक का प्राइस ऊपर नीचे होता है और ये केवल एक फैक्टर है। लेकिन जब आप चीज़ें प्रैक्टिकली करते हो तब ये बहुत ही अलग एक्सपीरियंस होता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं डिमांड एंड सप्लाई के अलावा जो स्टॉक प्राइस के ऊपर इफेक्टिवली एक्ट करते हैं और उसके बेसिस पर स्टॉक प्राइस ऊपर नीचे होती है। जैसे कि न्यूज़ हो गया, सेंटिमेंट्स हो गए और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैंने आगे चलकर सीखी। उस समय दोस्तों मैं बहुत ज़्यादा डर गया था क्योंकि इतना लॉस मैंने कभी देखा ही नहीं था। पहले ही दिन पर दस परसेंट लॉस।
उस समय सात परसेंट का रेट मिलता था इंटरेस्ट रेट एफ डीज़ के ऊपर और एक साल के बाद वो पैसे देते थे। और यहाँ पर मैंने केवल दो घंटों में दस परसेंट लॉस कर दिया था, जो कि बहुत बड़ा ब्लो था मेरे लिए। अभी इस लॉस को कैसे रिकवर करना है ये मुझे नहीं पता था और आगे चलकर लॉस कितना ज़्यादा बढ़ेगा ये मेरी समझ के बाहर था। तो मैंने सीधे अपने ब्रोकर से पूछा कि अभी मुझे लॉस हो रहा है, अभी मुझे क्या करना चाहिए। तो मेरा ब्रोकर ये फुल चिल्ड आउट पर्सन था। उसने कहा फ़िलहाल के लिए होल्ड कर ले, डे एंड तक देखते हैं, अगर ऊपर आ जाता है तो ठीक है, अगर नहीं ऊपर आया तो हम इसे बेच देंगे। और हाँ, आइंदा ऐसे बिना बताए बिना स्टडी किए कोई भी स्टॉक मत लेना, नहीं तो ITC जैसे और कोई दूसरे स्टॉक में फंस जाएगा। तो यहाँ पर दिन का समय बीतता गया और मेरे ब्रोकर ने मुझे अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर कैंडल स्टिक चार्ट्स क्या होते हैं, लाइन चार्ट्स क्या होते हैं, इसके बेसिक जानकारी मुझे देना शुरू कर दिया। तो मुझे उसने बताया कि कैसे ये बनते हैं, कैसे इन्हें पिक करना है और एंड में मुझे ये बुक पढ़ने के लिए कहा, स्टीव निसन्स जापानीज़ कैंडल स्टिक। अगर ये बुक मैं पूरी पढ़ लेता हूँ तो मेरा कैंडल स्टिक का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ऐसे मुझे बताया था। मैं दोस्तों बुक पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा आलसी था, तो मैंने अपने ब्रोकर को सीधे बताया कि मैं ऑलरेडी बहुत सारी पढ़ाई की बुक्स पढ़ रहा हूँ, तो ये बुक पढ़ने के लिए मुझे टाइम नहीं मिलेगा, तो कोई शॉर्टकट हो तो बताओ। तो मेरे ब्रोकर ने स्माइल किया और मुझे गूगल के ऊपर एक पेज ओपन करके दिखाया कि ये ये चार्ट्स है, ये सब चार्ट्स को याद कर ले। लेकिन फिर भी मैं बुक पढ़ने के लिए सजेस्ट करूँगा, क्योंकि चार्ट पैटर्न्स केवल याद करने से कुछ नहीं होगा। कब ट्रेड लेना है, कब ट्रेड नहीं लेना है, ये सब कुछ इस बुक के अंदर एक्सप्लेन किया है। बाकी तेरी मर्ज़ी है, लेकिन अगर सच में सीखना है तो ये बुक पढ़नी पड़ेगी। इससे पहले दोस्तों मैंने कोई भी बुक्स नहीं पढ़ी थी अपनी पढ़ाई के अलावा, क्योंकि मुझे पहले तो आदत नहीं थी और दूसरा मैं बहुत ज़्यादा आलस कर रहा था इस बुक को पढ़ने के लिए। लेकिन मैंने इस बुक को पूरा पढ़ा क्योंकि मुझे ये सीखने में इंटरेस्ट था, इसीलिए मैंने ये बुक को पूरा पढ़ा और इसके बाद में मुझे धीरे-धीरे करके बुक्स पढ़ने की आदत लग गई। जनरली दोस्तों लोगों का माइंडसेट ऐसा होता है कि हमारी ग्रेजुएशन जब पूरी हो जाती है तब हमारी पढ़ाई ये पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही गलत माइंडसेट है, क्योंकि हमारी एक्चुअल पढ़ाई ये ग्रेजुएशन के बाद शुरू होती है, जो आपके नॉलेज को अपडेटेड रखती है इस डायनामिक वर्ल्ड में सर्वाइव करने के लिए। तो मैंने अपनी सबसे पहली बुक स्टीव निसन की जापानीज़ कैंडल स्टिक पढ़ी। उसके बाद मैंने बहुत सारी बुक्स पढ़ी। तो सबसे पहले मैंने रिच डैड पुअर डैड पढ़ी, फिर थिंक एंड ग्रो रिच पढ़ी और मैंने वन अपॉन वॉल स्ट्रीट भी पढ़ी बाय पीटर लिंच। ये one of my favourite book है जो बिगनर्स के लिए मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ। सो दोस्तों अगर आपका भी सेम प्रॉब्लम है कि आपको बुक्स पढ़ने की आदत नहीं है तो आप शुरुआत के लिए रिच डैड पुअर डैड के साथ स्टार्ट कर सकते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग बुक है और इस बुक को पढ़ने से धीरे-धीरे करके आप भी बुक्स पढ़ने की आदत ये डेवलप कर सकते हो। अभी दोस्तों फिर से मेरे ट्रेड पर आ जाते हैं जो मैंने अपने पहले दिन पर लिया था। तो ITC के शेयर्स का भाव ये 11 बजे 10% डाउन था, जो डे एंड तक वापस माइनस टू परसेंट डाउन पर आ गया, यानी आठ परसेंट की स्टॉक ने रिकवरी कर ली।
और आगे चलकर ITC के शेयर्स मेरे प्रॉफिट में आ गए। तो ITC के शेयर्स मैंने होल्ड कर लिए और आगे चलकर वो प्रॉफिट में आ गए। तो ऐसा था दोस्तों मेरा पहला दिन। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करके बताइए, और अगर आपकी कोई ऐसी मेमोरीज़ है अपने पहले दिन की Stock Market के अंदर तो आप वो भी मेरे साथ शेयर कर सकते हो, क्योंकि मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इसमें से कुछ ना कुछ लाइफ लर्निंग ज़रूर मिली होगी जो आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड कर रही है। तो अगर आपको दोस्तों मेरा ये अनोखा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपने yash tv को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके रखिए।